क्या आप जानते है मुंबई में एक ऐसी भी जगा है जो बनी तो अंग्रेजों के जमाने में है बट बनाया गया है उनसे बद्वा लेने के लिए मैं बात कर रहा हूँ हमारे मुंबई की शान ताज महल पैलेस होटल की तो दोस्तों मैं इस वक्त हूँ काला गोडा एरिया में जो कुलाबा के बिल्कुल नस्दिक में है और ये इसका जो एड्रेस है काला गोडा फोर्ट में आता है और जैसे की मेरे पीछे आप देख सकते हो यहां पर यह जो काला गोडा एन्युल पैस्ट होता है हर साल फेबरे होटल वाटसन है जो कि थोड़ा पोट तूटा फूटा लग रहा है तो जो वाटसन होटल है यह बना था 1869 में और यह उस वक्त का बहुती बहुती एक्दम ब्यूटिफुल होटल हुआ करता था बहुती पैसे वाले लोग इसमें जाते थे और ज्यादे तर जो जो लोग ब्रिटिश ही होते थे तो उस वक्त का एक रूल ऐसा था कि इंडियन्स एंड डॉक्स नहीं नॉट अलाओड ऐसा एक रूल हुआ करता था तो जो एक बर क्या हुआ कि जम्शेच जी टाटा जो ताटा इंडेस्ट्री के जो करेंट ओनर है रतन टाटा उनके ग्रान फादर उनके दादा नाम है जम्शेच जी टाटा तो जम्शेच जी टाटा इस होटल में जा रहे थे तो जाते ही एंट्री पर ही रोका गया और उनको बहुत ही इंसल्टिंग तरीके से उनको इंसल्ट करके उनको निकाला गया होटल से क्योंकि उनका जो पैनावा था उनका जो ड चुक्सा आने के बाद उनों है कि इसन घूल से भी कि इस से भी उम्हेंगअ और अच्छा मा बनाऊंगा जो कि भी बिलकुल इससे भी बेटर लोकेशन पर होगा और बनाया उनों ने यह घूल ऑगा जो कि ताज मेल पालस होटेल कि नाम से जाना जाता है तो मैंने अभी मैंने जो बताया है यह हिस्ट्री था वाट्सन होटल का और यहां से हम लोग लगबग 500 मीटर की दूरी पे ताज मेल पैलेस होटल है और वहां पर जाके मैं आपको ताज होटल के बारे में मैं बताऊंगा मैं इस वक होट चुका हूँ ताज होटल के बिल्कुल सामने हूँ और बारिश बहुत जोरदार हो रही है लेकिन फिर भी वीडियो बनाना तो जरूरी है तो यह जो मेरे आप पीछे देख सकते हो यह यह रहा था ग्रेट ताज मेल पैलस होटल जो की बना था 1903 में 1903 में यह बताया था कि एक रिवेंज लेने के लिए वाँ पर जमशे जी टाटा को होटल से निकाला किया था इस वज़े से उन्होंने यह होटल बांदा 1903 में यह होटल का कंस्ट्रक्शन पूरा हुआ और बनने के बाद यह बिल्कुल फाइफ सार होटल उस जमाने में 1903 में 1903 में इतना लक्शरी होटल हुआ करता था कि सभी लोग इस होटल को इतना ज्यादा पसंद करने लगे इतने बेटर लोकेशन में तो जो 1903 में जो बनाता हूँ सिर्फ पैलेस विंग बनाता जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो जो की पत्थरों से बनाता ओके जो ब्लाक स्रो इस विंग फुल्फिल नहीं कर पाता था तो इस वज़े से टावर विंग भी बांदा गया 1974 में तो टोटल इस होटल में पैलेस और टावर दोनों मिला के कुछ 560 रूम्स है और जो बेसिक प्राइज होता है वो डिपेंड करता है सीजन में कि आप हाई सीजन में आ रहे है कि लो सीजन में आ रहे है तो इस होटल के जो प्राइज है यह डिपेंड करता है कि सीजन में कि जैसे कि हाई सीजन जो होता है ज्यादतर विंटर में जो नवंबर से लेकर मार्च के बीच में होता है ज्यादतर लोग ट्रावल करना पसंद करते हैं विंटर में तो उस वक् मिनिमम से मिनिमम जो प्राइज होगा वो लगपक 15,000 रुपीज पर नाइट होगा मनलब एक दिन 24 घंटे इस होटल में रहने के लिए आपको 15,000 रुपए दिना पड़ेगा जो की जो की बिल्कुल मिनिमम है उससे भी जादा हो सकता है मेरे मैं जितना जानता हूं 15,000 मिनिमम प्राइज होगा एक दिन का जो की इस होटल के स्टैंडर से बिल्कुल लो है और इस होटल के स्टैंडर से जो सबसे गरीब लोग जो इस होटल में रहना रहते हैं वो लगपक 15,000 रुपया पर नाइट पे करते हैं और जो सबसे जो इसका सबसे एक्स्पेंसिव जो जो कुछ सा स्वीड लेते है तो तो पैसे वालों का खेल है यह सब तो दोस्तों I hope कि यह जो मैंने information दिया आपको interesting लगा होगा यह जो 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 ताज मेल पैलेस की मैं next कौन से जगे पर जाके मैं video बनाओ या आप मुझे comment section में comment करके बता सकते हो so video खतम करने का time आया है तो जाने से पहले मैं एक ही बात बोलूँगा subscribe करो या ना करो या आपकी मर्जी है लेकिन आपने whatsapp ग्रूप में ये video को ज़रूर शेयर करो ताकि आपके सारे जो contacts है उनको भी ये information पहुच है लेकिन अगर आपके next video भी आप देखना चाहते हो तो बिना subscribe किये और bell button दबाए आपको मेरे next video का notification नहीं आएगा तो मर्जी है आपकी thank you very much see you in the next video